पति को तलाक देकर बॉयफ्रेंड संग लिव इन रिलेशन में रहने लगी ये हीरोइनें। किसी ने लिए फेरे तो कोई बिन शादी हो गई प्रेग्नेंट। कई बार ऐसा देखने को मिलता है कि पति से तलाक होने के बाद हीरोइनें एक बार फिर से प्यार को रंग अपनी ज़िंदगी में भरती हैं और किसी भी गंभीर फैसले से पहले लिव इन रिलेशन में रहकर अपने पार्टनर के साथ अपनी कंपेटिबिलिटी चेक करते हैं। आज हम आपको ऐसी ही हीरोइनों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने पति को तलाक दिया और फिर दूसरी शादी से पहले बॉयफ्रेंड के साथ लिव इन रिलेशन में रहने लगी।
इस लिस्ट में सबसे पहला नाम है Bollywood की सबसे बोल्ड और डेयरिंग डीवा मलाइका अरोड़ा का। मलाइका अरबाज ने अपनी 18 सालों की शादी को तोड़ते हुए तलाक लिया और अब ये हसीना खुद से 11 साल छोटे अर्जुन कपूर के साथ लिव इन रिलेशन में है। अभिनेत्री पूजा बत्रा नवाब शाह के साथ अपनी मैरिड लाइफ एंजॉय कर रही हैं। इससे पहले साल 2002 में पूजा बत्रा ने सर्जन सोनू अहलूवालिया के साथ शादी रचाई थी, जो कि ज़्यादा लंबी नहीं चली थी। रिपोर्ट्स के अनुसार बताया जाता है कि शादी से पहले पूजा बत्रा और नवाब शाह लिव इन रिलेशन में रहा करते थे।
अभिनेत्री रश्मि देसाई में एक्टर नंदीश सिंह संधू के साथ साल 2012 में शादी रचाई थी। हालाँकि साल 2016 में ही दोनों का तलाक हो गया था। इसके बाद बिग बॉस में खुलासा हुआ था कि रश्मि और अरहान इतने क्लोज हैं कि वो रश्मि के साथ उनके घर पर ही रहने लगे थे। काम्या पंजाबी ने भी बंटी नेगी से पहली शादी रचाई थी, जिससे उन्हें एक बेटी है। काम्या और बंटी का शादी करीब एक दशक चली और साल 2013 में उन्होंने तलाक ले लिया था। इसके बाद काम्या ने दिल्ली बेस्ड तलाकशुदा बिजनेसमैन शलभ डांग के साथ शादी रचाई, जिनका पहली शादी से एक बेटा है। कहा जाता है कि काम्या और शलभ भी शादी से पहले लिव इन में रहते थे। फ़िलहाल दोनों बच्चे काम्या और शलभ के साथ ही एक फैमिली हैं। कल्कि केकला ने फ़िल्म मेकर अनुराग कश्यप के साथ शादी रचाई थी। हालाँकि जल्द ही दोनों की राहें अलग हुई और कल्कि गाय हर्षबर्ग को डेट करने लगी। दोनों लिव इन में साथ रहने लगे और बिना शादी के ही कल्कि ने गाय हर्षबर्ग की बेटी को जन्म दिया। अभिनेत्री दिया मिर्ज़ा ने पहली बार हर किसी तो तब हैरान कर दिया था जब उन्होंने साहिल सांघा के साथ तलाक का ऐलान किया था। वहीं इसके बाद दिया मिर्ज़ा ने वैभव रेखी के साथ शादी रचाई और बेटे को जन्म दिया। रिपोर्ट्स में दावा किया जाता है कि साहिल के साथ शादी से पहले दिया लिव इन में रहा करती थी। यहाँ तक कि वो प्रेग्नेंट भी शादी से पहले ही हो गई थी।